जय गुरुदेव, अध्याय दो। मित्रों, हम बहिमुखी जीवन जीते हैं, इसलिए बाहर की समस्याएँ हम पर हावी हो रहती हैं। अभी हम आँख बंद कर ध्यान करते हैं तो हमें बाहर की चीज़ें दिखाई देती हैं। जो शक्तियाँ, विभूतियाँ, जो चमत्कार और संपदाएँ भीतर भरी पड़ी हैं, वे हमें दिखाई नहीं पड़ती, जड़ें दिखाई नहीं पड़ती। जीवन की प्रगति, जीवन की शांति, जीवन की उन्नति की जड़ें हमारे भीतर हैं। जड़ों को खोजिए, जड़ों को कुरेदिए, जड़ों में खाद पानी लगाइए ताकि आपका पेड़ बढ़ने लगे, फूल फलने लगे। जड़ें हमारे भीतर हैं पर वे दिखाई नहीं देते। कस्तूरी हमारे भीतर है पर बाहर नहीं है। ध्यान से हम अपने बहिमुखी जीवन को अंतर्मुखी बनाते हैं और भीतर के भगवान को खोजते हैं। अपना चरित्र और अपना भविष्य देखने की कोशिश करते हैं। ध्यान का उद्देश्य है कि हम अपने भीतर देखें और हमें जो गवा दिया है, जो भुला दिया है, उसको खोजें कि वह कहाँ है। हमारे सामने बड़ी भारी गुत्थी है कि जो हमारी शांति थी, सिद्धि थी, वो कहाँ चली गई, खो गई। हम उसकी तलाश करते हैं कि उसे कौन ले गया, हम कहाँ भूल गए, कहाँ भटक गए, मेले में हम कैसे खो गए, अपना नाम कैसे भुला बैठे, अपना रास्ता कहाँ भूल गए। अभी ना तो यह पता है कि हम कहाँ से आए हैं और कहाँ जा रहे हैं। अपना लक्ष्य भुला बैठे, दिशा भुला बैठे, मेले के इस कदर मशगुल हो गए हैं कि तमाशा देखा तो तमाशे वाले के पास खड़े हो गए, नाच वाले के पास देखे तो वहाँ खड़े हो गए, बाजीगर को देखा तो वहाँ खड़े हो गए, मिठाई वाले को देखा तो वहाँ खड़े हो गए, मेले ठेले में ही खो गए। अरे अभागे, तुम्हें जाना कहाँ है? ध्यान कर कहाँ से आया और कहाँ जाना है। ध्यान का अर्थ लक्ष्य का चिंतन। मित्रों, ध्यान की यह प्रक्रिया भगवान को प्रसन्न करने के लिए नहीं है। भगवान जी ध्यान में आते हैं तो नहीं आते हैं तो इसका कोई मतलब नहीं है। आपका मतलब यह होना चाहिए कि हमारा ध्यान अपने जीवन की तरफ है कि नहीं, लक्ष्य की ओर है कि नहीं। बेटे, ध्यान का मतलब इतना ही है, जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ कि ध्यान का मतलब है एकाग्रता, तन्मयता। मन नहीं भागना चाहिए। महाराज जी, मेरा मन तो भागता है तो भागने दें। बेटे, मन को एक जगह केंद्रित नहीं किया जा सकता। दिमाग दिमाग की बनावट ही ऐसी है कि वह हर एक जगह ठहर नहीं सकता। एक जगह ठहरेगा तो या तो सामध्यस्थ हो जाएगा या आदमी पागल हो जाएगा।
आदमी का दिमाग ठहरने के हिसाब से ही नहीं बनाया गया है। ध्यान में जो आपको गणेश जी की मूर्ति दिखाते हैं, वह सिर्फ़ इसलिए दिखाते हैं कि हमारा जो ध्यान है, वो गणेश जी की सूंड, गणेश जी का चूहा, गणेश जी की अंकुश, गणेश जी की मिठाई, गणेश जी के दांत, गणेश जी के तोंद, गणेश जी की आँखें, ये सारे के सारे मन को एक छोटे से दायरे में घुमाते हैं। बस इसलिए चित्र या मूर्तियाँ बना दी गई हैं। मन ठहर सकता है? नहीं। मन रुकेगा नहीं। मन मीरा का भी नहीं रुका। मन रामकृष्ण परमहंस का भी नहीं रुका। चैतन्य महाप्रभु का रुका नहीं। हर समय कहते रहते थे, घायल की गति घायल जाने, जो कोई घायल होए। वैज्ञानिक का भी मन ठहरता नहीं है। एकाग्र तो होता है, लेकिन एक दिशा में सोचता रहता है कि यह केमिकल इसमें मिला देंगे तो क्या बन जाएगा। मन एकाग्र है, बेशक, लेकिन अपने विषय में तेज़ी से चल रहा है। आप ध्यान से मन को एकाग्र करें, लेकिन अपनी दिशा और धारा के बारे में विचार करें। हमारा जीवन कहाँ चलना है, हमें क्या बनना है, कहाँ जाना है, अपने लक्ष्य के संबंध में जिस समय आप एक ही विषय पर विचार कर रहे होंगे, आपका चिंतन मनन तन्मय होकर चला रहा होगा। जीवन लक्ष्य, महानता प्राप्ति के बारे में आप प्लानिंग कर रहे होंगे। मैं समझ लूँगा कि आप ध्यान में समाधि में बैठे हुए हैं। मैं जब लेख लिखने बैठता हूँ तो इतना तन्मय हो जाता हूँ कि आप मेरे पास से निकल जाइए तो मुझे ये पता नहीं चलता कि कौन आया और कौन चला गया। मैं ध्यान मगन रहता हूँ, लेकिन उस वक्त मेरा दिमाग इतनी तेज़ी से काम करता रहता है कि एक सेकंड के भीतर हज़ारों विचार, हज़ारों रेफरेंस आ जाते हैं। मेरा दिमाग उस समय इतना एक्टिव, सक्रिय हो जाता है कि अगर आप देखेंगे तो कहेंगे कि इस वक्त तो इन्होंने हद कर दी। लट्टू जब घूमता है तो मालूम पड़ता है कि टिका हुआ है, परंतु वह इतनी तेज़ी से घूमता है कि उसकी चाल मालूम नहीं पड़ती। गहरे डूबकर ध्यान करें। मित्रों, ध्यान का अर्थ यह है कि आप मनन और चिंतन इस तेज़ी के साथ करें कि आज की दुनिया से अपने आप को अलग कर लें और अपने जीवन के संबंध में, अपने लक्ष्य के संबंध में, अपने परिष्कार के संबंध में इतने ज़्यादा गहरे डूब जाएँ कि उसके अलावा कोई और चीज़ समझ में ही ना आए। मित्रों, यह ध्यान की प्रक्रिया है। नहीं साहब, ध्यान में हमारा मन भाग जाएगा तो तो भागने दीजिए, इससे आपके ध्यान में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। कैसे? चलिए मैं विधि बताता हूँ। आपका मन जहाँ भी जाए, आप यह मानकर चलिए कि यह भगवान का रूप है। यह जो संसार है, हर जगह ये विराट ब्रह्मा है।
इससे बाहर तो मन कहीं नहीं जाएगा। नहीं महाराज जी, रहेगा तो इसी में। तो बस यह मान लीजिए कि सारा जगत विराट ब्रह्मा है और मन ब्रह्मा की परिक्रमा कर रहा है और ब्रह्मा में घूम रहा है। फिर चाहे वो पेड़ हो, जल हो, पहाड़ हो या सिनेमा घर हो, सब जगह यह मानकर चलिए कि यह भगवान का स्वरूप हमारी सृष्टि में ब्रह्म सत्ता समाई हुई है और हमारा मन जहाँ कहीं भी जा रहा है, सब जगह ब्रह्मा के दर्शन कर रहा है। चलने दीजिए मन को, कहाँ जाएगा मन? मन एकाग्र नहीं होता और ना ही आपको इसकी आवश्यकता है। आप तो अपने लक्ष्य और अपने उद्देश्य के ऊपर मनन और चिंतन में, स्वाध्याय और सत्संग में इतना तन्मय हो जाइए कि अपने जीवन को दिशा धारा के संबंध में विचार करने के अलावा कोई और विचार ही नहीं आए। बस समझ लीजिए कि आपके ध्यान का उद्देश्य पूरा हो गया। नहीं साहब, अब ऐसा उपाय बताइए कि जिससे मन भागने ना पाए। बेटे, मन भागेगा, ये रुकेगा नहीं। हमारा मन लिखते समय और पूजा करते समय बिल्कुल भागता है। पूजा करते समय हमारा मन इतना सक्रिय होता है कि आप इसे जरा खोल कर देख लीजिए। भगवान के पास, भगवान की समीपता, भगवान का प्यार और हमारा समर्पण आदि के भाव हमारे भीतर इतने ज़्यादा उठते हैं कि हम कांपने लगते हैं। विचारों को बंद कर दीजिए। नहीं, विचार बंद नहीं हो सकते। विचारों को दिशा दीजिए, धारा दीजिए। बस यही ध्यान है। सोहम एकोहम। मित्रों, सोहम का अर्थ है कि भगवान हमारे जीवन में समाविष्ट हो जाए, हो गए और हमने अपने अहम को बाहर निकाल दिया और सो हमारे भीतर समाविष्ट हो गया। भगवान का स्वामित्व हमारे शरीर में, भगवान का स्वामित्व हमारी इंद्रियों में, भगवान का स्वामित्व हमारे रोम रोम पर, भगवान का स्वामित्व हमारे पैसे पर हो गया। अगर ये विचार हमारे मन में आए तो सोहम की उपासना सही है, जिससे भगवान और हम एक हो जाते हैं। सो माने वह और अहम माने मैं, हम दोनों एक हो जाते हैं। दोनों की सत्ता एक है। जिस तरह दूध और पानी मिल जाते हैं, ऐसे ही हम पानी और भगवान दूध दोनों के आपस में मिला दिया। भगवान के विचार हमारे, हमारी इच्छाएँ भगवान की और भगवान की इच्छाएँ हमारी हो गई। इस तरह की एकता आप स्थापित कर लें।
ए को हम स्थापित कर लें तो फिर द्वैत खत्म हो जाएगा और अद्वैत रह जाएगा। द्वैत तो को मिटा लेना और अद्वैत को स्थापित कर लेना, सब में अपने आप को देखना और अपने में सबको देखना, अद्वैत की यह वृत्ति सोहम की उपासना है। मित्रों, खेचरी मुद्रा अपने भीतर से ही रसपान करने को कहते हैं। मस्तिष्क मध्य स्थित सहस्तार हमारा ब्रह्मलोक है। इस ब्रह्मलोक में क्षीर सागर भरा हुआ है, कैलाश भरा हुआ है। इसी में क्षीर सागर है, मानसरोवर है, कैलाश पर्वत इसी में है। इसी में शेषशाही विष्णु सोए हुए हैं, हमारी श्रेष्ठ श्रेष्ठ विचारों के रूप हैं। इसका हम ध्यान करते हैं अपनी जिह्वा द्वारा आनंद और उल्लास के रूप में। यही खेचरी मुद्रा हो जाती है, यही उपासना का अंतिम चरण और अंतिम बिंदु है। प्रारंभिक चरण और प्रारंभिक बिंदु वहाँ से प्रारंभ होता है, जहाँ हमने आपको 45 मिनट की, की उपासना के अंत में समर्पण योग सिखाया था। जल का पात्र लेके हम जाते हैं और सूर्य भगवान के सामने जल चढ़ा देते हैं। इसका क्या मतलब है? बेटे, सूर्य नारायण तो कितने लंबे चौड़े हैं, उनके सामने यह जो सारा पानी हमने गिरा रहे हैं, इससे उनको क्या फायदा होगा? इतना पानी वहाँ तक जाएगा तो उन तक पहुँचने में कितना समय लगेगा? अगर चंद्रमा की तरह रॉकेट से सूरज तक पानी भेजेंगे तो भी उन तक पहुँचने में सालों लग जाएँगे। तब तक क्या वे प्यासे रहेंगे? उनका तो दम निकल जाएगा। बेटे, ये मतलब नहीं है इसका। उनको पानी की जरा भी जरूरत होगी तो जरा सी आग निकालेंगे और समुद्र का सारा पानी भाप बनकर पी जाएँगे। उनके पास इसका इंतजाम है। तेरे पानी के बिना उनका कोई हर्ज नहीं होगा। सूर्य अध्याय किस लिए? साथियों, सूर्य नारायण तो एक ही बात चाहते हैं कि सूर्य रूपी प्रकाश को, सूर्य रूपी भगवान को हम अपने जीवन का जल समर्पित करें। लोटे में रखी हुई जल रूपी जो हमारी जीवन संपदा है, देह रूपी छोटे से घटाकश के भीतर जो कुछ भी जल रूपी संपदा कैद है, इसको हम खाली करते हैं और भगवान को चढ़ाते हैं। जब हम जल चढ़ाते हैं और अपने आप को भगवान को सौंप देते हैं तो मित्रों, इसका क्या परिणाम होगा? इसका परिणाम यह होगा कि हमारे मन में यह भाव आ जाएगा कि हमारे जीवन का जल भाप बन जाए, फैल जाए, बिखर जाए और कहीं भी ओस की बूंद बनकर टपके और तरावट लेके जाए, सड़ने ना पाए, इस छोटे से घड़े में सड़ने ना पाए। हमारी अक्ल, हमारा श्रम, हमारी संपदा इस छोटे से घड़े के दायरे में रहकर सड़ने ना पाए।
इसको हम फैला दें और इसको उदात्त बनाते हुए चले जाएँ तो समझना चाहिए कि सूर्य भगवान को अर्ध चढ़ाने का उद्देश्य पूरा हो गया। समर्पण का शिक्षण। मित्रों, सूर्य भगवान को अर्ध चढ़ाने के संबंध में रविंद्रनाथ टैगोर की एक कविता बहुत अक्सर याद आती रहती है और मैं उसे बड़े मज़े और बड़े प्यार से सुनाया करता हूँ। रविंद्रनाथ टैगोर ने गाया है, मैं गया दरवाजे पर भीख मांगने के लिए, अनाज से भर ली मैंने झोली। एक आया भिखारी, उसने पसारा हाथ, हमको भी दे कुछ जो तेरे पास है। मैंने बड़ी कंजूसी से, बड़ी हिम्मत से को इकट्ठा किया और एक दाना निकालकर उस भिखारी को हथेली पर रखा। भिखारी उस दाने को लेकर हंसता मुस्कुराता चला गया। मैं आया अपने घर और घर आकर मैंने देखा एक बड़ा सा सोने का दाना उस अनाज के बीच में रखा हुआ है। समझ गया मैंने कि दाना कहाँ से आया। रविंद्रनाथ टैगोर ने गाया, मैं सिर धुन धुन के पछताया कि मैंने अपनी सारी झोली के दाने क्यों न भिखारी के हाथ में दे दिए, ताकि वो झोली के सारे समूचे दाने सोने के होकर आ गए होते। मित्रों, जिन्होंने अपने दाने भिखारी के हाथ पर रखे, भगवान के हाथ पर रखे, उनके दाने लाखों गुने होकर आ गए और सोने के होकर आ गए। गांधी के दाने सोने के होकर आ गए, बुद्ध के दाने सोने के होकर आ गए, नानक के दाने सोने के होकर आ गए, सुदामा के दाने सोने के होकर आ गए और हमारे दाने सोने के होकर आ गए। मित्रों, यही परंपरा है, यही है समर्पण योग, यही है भगवान के बैंक में जमा करना, यही है अपने आप को खाली कर देना। फिर से भर जाने के लिए इससे कम में कोई बात नहीं बनती और इससे छोटे का सिद्धांत नहीं होता। यही है वो शिक्षण जो समर्पण योग के नाम पर, सूर्य भगवान को जल चढ़ाने के नाम पर हम आपको सिखाते हैं। चाहे जप हो, चाहे ध्यान हो, चाहे खेचरी मुद्रा हो, चाहे सोहम साधना हो, चाहे देव पूजन की प्रक्रिया हो, चाहे आत्मशोधन हो, चाहे जल चढ़ाना हो अथवा कोई अन्य प्रक्रिया क्यों ना हो, सबका उद्देश्य केवल एक है कि व्यक्ति अपने आप को देखें, अपने आप को समझें, अपनी समीक्षा करें और अपने आप को सुधारें, अपने को ठीक करें। यही है पूजा पाठ की फिलॉसफी। मित्रों, अगर हम अपने आप को ठीक कर कर पाप तो हमारी जिंदगी की हर समस्या ठीक हो जाती है।
भगवान जिसको हम गलत समझते थे, वो भी सही रूप में सामने आए। अध्यात्म का यही शिक्षण है, यही साइंस है और यही पूजा पाठ की फिलॉसफी है। मुझे उम्मीद है कि आप इसे समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपने यह समझा, इसको स्वीकार किया तो मैं समझूँगा कि सत्य के आप नज़दीक आ गए हैं और वहाँ आ गए हैं जहाँ की ऋषियों ने अध्यात्म की शुरुआत की थी, अध्यात्म का विस्तार किया था। आज तो अध्यात्म ब्रह्मवादी जंजाल का, अज्ञान का एक आवरण मात्र रह गया है। अगर अज्ञान के आवरण में से निकलकर वास्तविकता के नज़दीक जाएँ तो आप यही पाएँगे जैसे कि मैंने निवेदन किया है।